हेलो फ्रेंड्स, मैं जय आपका स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल vishesh gyan में। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे tally prime two point zero में जो दो बेहतरीन ऑप्शन आए हैं उनके बारे में। चलिए चलकर देख लेते हैं वो कौन से ऑप्शन है। पहला ऑप्शन आपको स्टॉक समरी के अंदर मिलेगा जो सेव व्यू करके होगा, जो कि आपको ये जो आपके बटन बार्स हैं जो इनका पैनल है इसमें मिलेगा सेव व्यू, जिसकी शॉर्टकट की है कंट्रोल के साथ एल। इसका क्या यूज है ये जानते हैं। देखिए, हम में से कई लोग क्या करते हैं कि स्टॉक समरी में एफ ट्वेल्व यानी कॉन्फ़िगर में जाकर ये चेक करना चाहते हैं कि हमारे पास ओपनिंग बैलेंस क्या था स्टॉक का, इनवर्ड क्या था, आउटवर्ड क्या था या क्लोजिंग बैलेंस क्या था। इसके लिए हम कॉन्फ़िगर में जाकर वो जो ऑप्शंस होते हैं ओपनिंग बैलेंस के या इनवर्ड के या आउटवर्ड के या क्लोजिंग बैलेंस के, उसे एक्टिवेट करते हैं। फिर हमें यहाँ पर कॉलम वाइज रिफ्लेक्ट होता है कि कितना ओपनिंग था, कितना इनवर्ड था, कितना आउटवर्ड था, ये सारी चीज़ें हमें मिलती है। लेकिन जैसे ही हम बैक होते हैं स्टॉक समरी से एस्केप बटन प्रेस करके फिर वापस आते हैं तो इसका व्यू वैसा ही हो जाता है जैसे पहले था, यानी सिर्फ क्लोजिंग बैलेंस दिखता है, बाकी कुछ नहीं दिखता है। तो इसे देखने के लिए हम क्या ऐसा मतलब चेंज कर सकते हैं कि हमें हमेशा वैसे ही रिफ्लेक्ट हो। तो ये ऑप्शन आपको tally prime two point zero में दिया गया है। इसके लिए आपको क्या करना है, आपको एक बार सिंपली यहाँ पर जो भी ऑप्शंस आपको चाहिए, जिस तरीके से आपको सेट करके रखना है कि जब भी आप आए आपको वैसे ही रिफ्लेक्ट हो, आप उन ऑप्शंस को एक्टिवेट कर दीजिए। आपको इस तरीके से रिफ्लेक्ट हो रहा है, आपको इसी तरीके से देखना है हर बार। तो आपको क्या करना है, सेव व्यू में आना है। यहाँ पर आने के बाद यहाँ पर आपको क्या करना है, set this as default view for the report, इसे यस कर देना है और कंट्रोल इसे सेव कर देना है या एंटर एंटर करके सेव कर देना है। ठीक है, अब क्या है कि आप बाहर जाएंगे एस्केप बटन से और वापस स्टॉक समरी में आएंगे तो आपको वैसे ही दिखेगा जैसे आपने सेट किया था, आप देख सकते हैं। अब इसके अलावा अगर वापस आपको इसे हटाना है तो आप इसे यहाँ पर नो करेंगे, सेव करेंगे, फिर बाहर जाएंगे, वा, वापस अंदर आएंगे तो आपका हट जाएगा। या इसके अलावा मान कर चलिए कभी आपको अपना जो प्रॉफिट देखना है वो स्टॉक समरी वाइज देखना है, यानी स्टॉक के मतलब बिहाफ पे आपको अपना प्रॉफिट देखना है, तो आप शो प्रॉफिट करते हैं। यहाँ पर आपको आपका प्रॉफिट रिफ्लेक्ट हो रहा है फिफ्टी परसेंट वगैरह जो भी है। आप इसे भी इस तरीके से रखना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। जो चीज़ मैंने अभी बताई ओपनिंग और इनवर्ड वगैरह के लिए, वही चीज़ आप यहाँ पर भी अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा फ्रेंड्स, अगर मान कर चलिए आप सोच रहे हैं कि नहीं, स्टॉक समरी में वो जो रिपोर्ट मैंने देखी है वो मुझे हमेशा वहाँ पर वैसे ना दिखे, यानी कि जैसे स्टॉक समरी में हम जाते हैं तो हमें सिर्फ क्लोजिंग बैलेंस दिखता है, आप चाहते हैं ये ऐसे ही दिखे, लेकिन जो ओपनिंग, इनवर्ड, आउटवर्ड और ये जो क्लोजिंग का जो बैलेंस जो हमें दिख रहा था अलग अलग कॉलम वाइज, ये हमारे पास कहीं सेव हो जाए टैली के अंदर, ताकि हम वहां से जाकर उसे देख सकते हैं। तो वो कैसे होगा, उसके लिए भी देखिए फ्रेंड्स आपको क्या करना है, आपको एफ ट्वेल्व कॉन्फ़िग में जाना है और यहाँ पर जाके जो ऑप्शंस आपको एक्टिवेट करने हैं, आपके यूज में जो जो ऑप्शंस हैं उसे आप एक्टिवेट कर दीजिए। उसके बाद क्या कीजिए, आप सेव व्यू में वापस जाइए। वापस जाने के बाद आप यहाँ पर जो चाहे नाम दे सकते हैं, मानकर चलिए जो आपको बाय डिफॉल्ट दिख रहा है वो भी रहने दे सकते हैं। अगर आपको चेंज करना है तो स्टॉक वन मानकर चलिए मैंने नाम दे दिया, ठीक है। इसके बाद क्या करना है, मुझे ये ऑप्शन को एक्टिवेट नहीं करना है, यानी इसे यस नहीं करना है। इसे यस करने से क्या होगा मैंने बता दिया है, फिर वो आपको स्टॉक समरी में वैसे ही कॉलम्स दिखेंगे। लेकिन मैंने सेकंड केस में क्या बोला, आपको वैसे कॉलम्स चाहिए नहीं, लेकिन ये जो आपने रिपोर्ट बनाई है जो कॉलम्स वाइज, ये आपको कहीं सेव करनी है टैली के अंदर। तो आप कैसे करेंगे, देखिए मैंने सेव कर दिया। अब मैं स्टॉक समरी में जाऊंगा तो मेरा वैसे ही वापस नॉर्मल हो गया, क्लोजिंग बैलेंस ही दिख रहा है। लेकिन जो मैंने अभी ये कॉलम्स बनाए थे इनवर्ड, आउटवर्ड और क्लोजिंग के जो रिपोर्ट बनाई थी, ये कहाँ मिलेगी? अल्ट के साथ जी हम प्रेस करेंगे गो टू में जाने के लिए। गो टू में हम जाएंगे, यहाँ पर हमें दिख रहा है स्टॉक वन, ये मैंने नाम रखा था, याद होगा आपको। इसमें जाएंगे, हमें यहाँ पर वो रिपोर्ट रिफ्लेक्ट होगी। और मैं ये तक बता दूं कि आप अगर कोई एंट्री करेंगे परचेज सेल की तो उसका अफेक्ट भी यहाँ पड़ेगा। आप जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं एक सौ बत्तीस पीस आपको इनवर्ड दिख रहा है, ये जो स्टॉक है। अब चलिए अगर हम इसमें कोई चेंजेस करते हैं तो देख लेते हैं कि क्या उसका अफेक्ट पड़ता है वहां पर। यहाँ पर हम इसे बारह कर देते हैं तो यानी एक सौ चौंतीस हो जाएगा। गो टू में आ जाते हैं, एक सौ चौंतीस हो गया, यानी ये एक अलग से आपका सेव हो जाएगा आपके सिस्टम के अंदर। आपको वो स्टॉक समरी में सेट करके रखने की जरूरत नहीं है बाय डिफॉल्ट। तो आपको ये दो चेंजेस समझ में आए कि आपको टू पॉइंट ज़ीरो में मिलेगा। इसके अलावा इसमें और भी ऑप्शन है। यहाँ पर ऑप्शन क्या है, जैसे मानकर चलिए ये मैंने ऑप्शन एक्टिवेट कर दिए। यहाँ पर ये जो ऑप्शन है सो एडिशनल कॉन्फ़िगर, इसमें जाएंगे तो क्या ये आप सभी कंपनी के लिए करना चाहते हैं या सिर्फ ये जो सेलेक्टेड कंपनी है जिसे आपने ओपन करके रखा है इसके लिए करना चाहते हैं। तो अगर आप सभी कंपनी के लिए ऐसा करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं, अदरवाइज सेलेक्टेड कंपनी के लिए कर सकते हैं। और बाकी ये जो नीचे आपको दो ऑप्शंस दिख रहे हैं वो आपके स्टॉक समरी के लिए तो यूजफुल नहीं है, वो मास्टर्स के लिए यूजफुल है, जैसे जो हमारे लेजर्स वगैरह हो गए उसके लिए यूजफुल है, या उसके नीचे जो ऑप्शन है save with this selected period वगैरह, ये सब हमारे बैलेंस शीट में सही ढंग से काम आएंगे, स्टॉक समरी के लिए नहीं है। तो ये जो आपको ऑप्शन मिल रहा था सेव व्यू का, इसमें जितने ऑप्शंस आपके स्टॉक समरी से रिलेटेड थे मैंने आपको बता दिए।
अब जो दूसरा हमारा जो ऑप्शन हमें दिया गया है tally prime two point zero में, वो क्या है। ऐसे तो बहुत सारे updates हैं इसके अंदर, लेकिन मैं जो आपको इस वीडियो का जो मेरा content है, मेरा अभी फ़िलहाल दो ही ऑप्शंस मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो के अंदर, तो मैं सिर्फ उसी के ऊपर बात कर रहा हूँ। लेजर्स में आ जाते हैं और यहाँ पर मानकर चलिए कोई भी हम पार्टी खोल लेते हैं, चाहे वो हमारा क्रेडिटर हो डेटर हो, ठीक है। अब मानकर चलिए मैंने जो यहाँ पर जीएसटी नंबर डाला है, जो भी पार्टी का डाला है, वो सही है कि नहीं, वो एक्टिवेट है कि नहीं, मतलब आ, वो अभी नंबर ऐसा तो नहीं कि कैंसिल हो गया है, ये सारी चीज़ें चेक करनी है मुझे। तो मुझे क्या करना होगा, मुझे क्या करना होगा, यहाँ पर मेरा नेट कनेक्ट होना चाहिए सिस्टम के साथ, ये याद रखिएगा। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल रहा है टू पॉइंट ज़ीरो में ही ये ऑप्शन है, ये याद रखिएगा, सेट जीएसटीन और oblique U I N info. इस पर जैसे मैं क्लिक करूंगा, मेरा अगर नेट कनेक्ट होगा तो मेरे सामने एक विंडो ओपन होगी जिसमें मुझे सारी डिटेल मिल जाएगी कि ये जीएसटी नंबर करेक्ट है या नहीं है, ये सारी डिटेल मुझे मिल जाएगी। लेकिन इसके लिए आपके पास एक कंडीशन और है कि आपका जो टैली का टी एस एस है यानी टैली सब्सक्रिप्शन, वो एक्सपायर नहीं होना चाहिए। अगर वो एक्सपायर हो गया तो आपको क्या मैसेज आएगा, देखिए यहाँ पर आप जैसे उस पर क्लिक करेंगे, यस या नो करने के लिए पूछेगा, यस करेंगे तो आप देखिए नीचे में क्या मैसेज आ रहा है, renew your T S S to perform this activity. यानी अगर मेरा टी एस एस एक्सपायर नहीं हुआ होता तो यहाँ पर मुझे वो मैसेज आ गया होता, लेकिन अभी मेरा टी एस एस एक्सपायर हो चुका है तो इसीलिए मुझे वो रिपोर्ट नहीं दी जा रही है, जबकि मेरी नेट भी कनेक्ट है। मेरा जो टी एस एस है वो इकतीस अगस्त दो हज़ार इक्कीस को ही एक्सपायर हुआ है, यानी तकरीबन बीस दिन पहले ही मेरा ये टी एस एस एक्सपायर हुआ है। अगर मैं बीस दिन पहले ये वीडियो बना रहा होता तो मुझे यहाँ पर वो रिपोर्ट रिफ्लेक्ट हो जाती। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में इतना ही। मुझे आपको यही दो जो बेहतरीन मुझे ऑप्शंस लगे tally prime two point zero में वो बताने थे इस वीडियो में, मैंने बता दिए। आप बताइएगा कि आपको ये ऑप्शंस कैसे लगे। वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा अगर नहीं किया है तो। Thank you friends for watching my video.